Jio Air Fiber, घर में बिना तार मिलेगी 1 Gbps की Speed, कितनी होगी कीमत और कैसे होगा इंस्टॉल। Jio Air Fiber, जल्द ही jio की air fiber service launch हो सकती है। कंपनी इस सर्विस का पायलट प्रोजेक्ट चला रही है। इसमें यूजर्स को एक Gbps तक की Speed बिना किसी फाइबर cable के मिलेगी। इस सर्विस को कंपनी दो वेरिएंट में लॉन्च कर सकती है। इसमें से एक पोर्टेबल वाईफाई ऑप्शन होगा, जबकि दूसरा फिक्स्ड वर्जन होगा। आइए जानते हैं इसकी डिटेल्स। रिलायंस इंडस्ट्रीज ने Jio Air Fiber सर्विस को पिछले साल हुई एजीएम में पेश किया था। इसके नाम से ही साफ है कि ये सर्विस यूजर्स तक फाइबर जैसी सुविधा वायरलेस तरीके से पहुंचाएगी। इसके लिए कंपनी 5G antenna का इस्तेमाल करेगी। Jio Air Fiber पर यूजर्स को 1 Gbps तक की Speed मिल सकती है। हालांकि इस सर्विस की लॉन्चिंग की कोई आधिकारिक डेट सामने नहीं आई है। रिपोर्ट्स की माने तो कंपनी जल्दी ही इस सर्विस को लॉन्च कर सकती है। ये सर्विस एक या दो महीने में लॉन्च होगी। आइए जानते हैं Jio Air Fiber की खास बातें। कितनी होगी Jio Air Fiber सर्विस की कीमत? रिपोर्ट्स की माने तो jio की अपकमिंग सर्विस जून या जुलाई में लॉन्च हो सकती है। यूट्यूब पर इसका एक वीडियो भी मौजूद है। इसमें Jio Air Fiber की अनबॉक्सिंग और इंस्टॉलेशन दिखाया गया है। कंपनी इस सर्विस को पायलट प्रोजेक्ट के तहत पिछले कुछ वक्त से टेस्ट कर रही है। वीडियो के मुताबिक ये सर्विस दो वेरिएंट में लॉन्च हो सकती है। इसमें एक पोर्टेबल वाईफाई राउटर मिलेगा, वहीं दूसरा नॉन पोर्टेबल वर्जन होगा, वाईफाई सिक्स सपोर्ट के साथ आएगा। इसकी कीमत पचपन सौ से छह हजार रुपए के बीच हो सकती है। हालांकि इसकी आधिकारिक कीमत अभी सामने नहीं आई है। कैसे काम करेगा? वीडियो में दोनों ही मॉडल्स को दिखाया गया है। Jio Air Fiber WiFi router के साथ आता है, जिसमें एक एंटीना की तरह जबकि दूसरा एक्सटेंडर की तरह काम करेगा। आपको एक राउटर अपने घर की छत या फिर किसी दूसरे ऊंचे स्थान पर रखना होगा, जबकि दूसरा आपको घर के अंदर रखना होगा। हार्डवेयर प्रोसेस पूरा होने के बाद आपको कनेक्शन जोड़कर इंस्टॉलेशन पूरा करना होगा। इसके लिए आपको सबसे पहले Jio 5G SIM air fiber में एंटर करनी होगी और फिर jio होम ऐप को डाउनलोड करना होगा। इसके बाद आपको jio fiber राउटर से कनेक्ट करना होगा और फिर वाईफाई पासवर्ड एंटर करना होगा जो राउटर के नीचे लगा होगा। वायरलेस कनेक्शन के अलावा यूजर्स को Jio Air Fiber में एक यूएसबी पोर्ट, एक लैन और एक वैन पोर्ट मिलेगा। यूजर्स चाहें तो Jio Air Fiber से सेट टॉप बॉक्स को भी कनेक्ट कर सकते हैं। ये प्रोसेस स्टैंडर्ड वेरिएंट के लिए है। पोर्टेबल वर्जन के बारे में ज्यादा जानकारी नहीं है।